नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे phimosis के बारे में। phimosis का मतलब है कि फोर स्किन जो है वो प्रॉपरली रिट्रैक्ट नहीं हो रही और छोटे बच्चों में ये बहुत कॉमन होता है। यूजुअली एक दो साल की एज तक ज़्यादातर बच्चों में स्किन पीछे नहीं आती, लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती है दो से छः साल के बीच में ज़्यादातर लोगों में ये स्किन लूज़ हो जाती है और ये फोर स्किन पीछे रिट्रैक्ट होना शुरू हो जाती है। लेकिन कुछ पेशेंट्स में अगर ऐसा नहीं होता, लगभग वन परसेंट यानी सौ में से किसी एक मेल पेशेंट में ये दिक्कत रहेगी और इससे इस एरिया में सफाई ना रहने की वजह से इसमें बार बार इन्फेक्शन होता है, इसमें स्वेलिंग आती है, कुछ छोटे कट पड़ जाते हैं, पेन होता है और इसकी वजह से अगर वो परेशानी में आ रहे हैं तो इसका ट्रीटमेंट करवाया जा सकता है। डायबिटिक पेशेंट्स में ये प्रॉब्लम ज़्यादा कॉमन है क्योंकि डायबिटीज़ की वजह से इन्फेक्शन जल्दी से ठीक नहीं हो पाता और बहुत जल्दी इस एरिया का थोड़ा सा इन्फेक्शन बढ़ जाता है और ये स्किन बहुत हार्ड हो जाती है और पीछे रिट्रैक्ट नहीं करती, आगे आगे दिक्कत बढ़ती जाती है और इन पेशेंट्स में खास तौर पर इसकी सर्जरी ज़रूरी रहती है। अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से विजिट कीजिए, देखकर ही डॉक्टर्स बता सकते हैं कि ये phimosis है या नहीं। और अगर ये स्किन बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है तो वो कुछ ऑइंटमेंट्स प्रिस्क्राइब कर सकते हैं जिनके लगाने से इसमें आपको रिट्रैक्शन में हेल्प मिलेगी और धीरे धीरे अगर आप ये सेल्फ रिट्रैक्शन करना शुरू करें तो हो सकता है कि अगर ये माइल्ड फॉर्म है तो अपने आप ही ठीक हो जाए। लेकिन अगर ये ठीक नहीं होता या बहुत सिवियर phimosis है, आपको बहुत सारे Symptoms हैं, तब आप सर्कमसिजन ऑप्ट कर सकते हैं और फोर स्किन को रिमूव करा सकते हैं और दोबारा अपनी हेल्दी लाइफ में वापस आ सकते हैं। सर्कमसिजन करने के बहुत सारे तरीके हैं। ट्रेडिशनल मेथड में हम सीजर से ये स्किन को रिमूव करके इस पर स्टिच लगा देते थे और धीरे धीरे ये हील हो जाता। लेकिन आजकल मॉडर्न साइंस में इसके लिए एक स्पेशल स्टेपलर आया है जिसे कॉमन लैंग्वेज में जेड एस आर स्टेपलर के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसी कंपनी ने ये स्टेपलर सबसे पहले बनाकर लॉन्च किए थे। और इस स्टेपलर की मदद से किसी भी गिवन पेशेंट में हम उसके साइज़ के हिसाब से स्टेपलर का नंबर यूज़ करते हैं और उस नंबर से जैसे ही हम स्टेपलर को प्रेस करते हैं साइमल्टेनियसली कटिंग और छोटे छोटे क्लिप्स की एप्लीकेशन 360 डिग्री हर तरफ से हो जाती है, जिससे कि बहुत procedure फास्ट हो जाता है, इसमें ब्लड लॉस लगभग नील हो जाता है और पेशेंट की रिकवरी भी अच्छी रहती है। स्टेपलर्स रूटीन सर्जरी से काफ़ी डिफरेंट है क्योंकि इसमें कटिंग 100% सर्कुलर रहेगी, हर तरफ से बराबर रहेगी, कटिंग और स्टेपलिंग साइमल्टेनियसली होगी और इसलिए ब्लड लॉस भी नहीं होगा। टाइटेनियम के पिन होने की वजह से ये बॉडी के साथ रिएक्ट भी नहीं करते और अपने आप ही कुछ दिनों में ये झड़ जाते हैं। यूजुअली 10 से 15 दिन के बीच में ये पिन्स अपने आप निकल जाते हैं और इसकी जो हीलिंग है वो 15 दिन से लेके एक महीने के बीच बीच में लगभग कंप्लीट हो जाती है। यूजुअली ये डे केयर procedure है, आप हॉस्पिटल आकर कुछ अपने रूटीन टेस्ट करवाकर विद इन फ्यू मिनट्स इसे करवा सकते हैं और करवाने के कुछ मिनट बाद ही आप अपने घर वापस जा सकते हैं। स्टेपलर सर्कमसिजन के बाद जो केयर है वो भी आप अपने आप ही कर सकते हैं, दोबारा दोबारा हॉस्पिटल आने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
इस एरिया को जस्ट क्लीन रखना है, उसमें एक सिंपल एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट या पाउडर लगाना है, उसके ऊपर एक गॉस पीस को रैप करना है अगर आपको सेंसेशन ज़्यादा फील होती है, और अपने आप ही कुछ दिनों में हीलिंग हो जाएगी। कुछ जो दवाएं दी जाती हैं जैसे कि फर्स्ट फ्यू डेज़ के लिए एंटीबायोटिक्स या पेन किलर्स, वो सभी पेशेंट्स को एक ही टाइम में प्रिस्क्राइब कर दिए जाते हैं और वापस हॉस्पिटल आना ज़्यादातर पेशेंट्स को ज़रूरी नहीं रहता। तो वी होप कि आप अगर इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आप इस वीडियो को देखकर एक अच्छे डिसीजन पर पहुंच पाएंगे और अपनी हेल्दी लाइफ में वापस बहुत जल्दी आ पाएंगे। Like our videos, kindly like, share and subscribe, and we wish you a very healthy life.